हेलो डिया फ्रेंज आप से भी का वैलकम आपके अपने यूट्यूब चाल तनुकुलासेस आटको में दोस्तों आज की सीडियो में हम लोग करने वाले है बालो जी का ओफिसल मोडल पेपर का सेट 9 इससे पहले दोस्तों हम लोग ने सेट एर तक कंप्रेट कर दिया था अगर और दोस्तों जो पूछे गए हैं वही कोशन को से इस वीडियो में कड़ाएंगे और यह सभी कोशन आपके लिए इंपोर्ट है नहीं है वह भी बहुत जदा इंपोर्ट है जिसमें आप लोग लगो और दील को परश्न को करने वाले इसलिए प्लीज आप लोग वीडियो क देखे और फटाफर सभी का अंसर देते हैं फिर चलिए ज्यादा टाइम आप लोगों का बिल्कुल भी ने लेंगे फ़हला कुसन आपके स्क्रीन पर खुराना को नोबल पॱ्षकार क्यों मिला था ने की खोच की वज़े से और आर न की खोच की वज़ेसे या फिर जीन के रासानिक संसलेशन है तो खुराना को जो नोबिल प्रिस्कार मिला था वो जीन के रासानिक संसलेशन के कारण ठीक है चली अब एक तिन इस को समठ्टू आपके स्क्रीन पर ब्रेट बनाने में कौन सुक्षमजीब परिक्त होता है इसका जो राइटन से रोगा बिल्कुल आपका हो जाएगा वो है आरेन में परोब द् कष्वारा फिर आरेन की पहँचान डी न पर प्रोब द्वार्ड या फिर प्रोटीन की पहँचान नमांकित emitism की द्वार्ड य फे डीने खंडि की पहचाण देन और न परोब द्वार्ड तो दोस्तो इसका जो राइटन से रोगा विल्कुल आपका हो जाएगा वो है लास्ट वाला ओप्सन यहां कि DNA खंड की पहचान, DNA या RNA प्रोब की द्वारा जो है सदन ब्लॉटिंग द्वारा की जाती है, simply आप question पूछ रहा है कि सदन ब्लॉटिंग की द्वारा क्या की जाती है तो DNA खंड की पहचान की जाती है, ठीक है, DNA यहांगा RNA प्रोब द्वारा चलेंगे दोस्तों इस question question आपका 4 है, दिवीतियक परदुशक होता है दिवीतियक परदुशक होता है, carbon monoxide, carbon dioxide या फिर pan या फिर aerosol, बहुत ही important question है और इसका जो right answer होगा बिल्कुल आपका होजाएगा वो है दोस्तों 5, ठीक है एनकी pan 5 तो दिवीतियक परदुशक जो होता है, इसमें से right answer आपका क्या होजाएगा, option C चलेंगे दोस्तों नेको संग कोसमर 5 इनमें से कौन तलाबिये परस्तिती की तंत्र में एक से अधिक portion अस्तर पर कार्य करता है वीच अप दो फॉलिविंग इज, found in more than one ट्रोफिविक लेवल इन आप पोण एको सिस्टम इनमें से कौन है जो कि तलाबिये परस्तिती की तंत्र में एक से अधिक पोसल अस्तर पर काड़ी करता है मेड़क या फिर फाइटो अपलेक्टन या फिर मचली या फिर जू अपलेक्टन तो फाइटो पिर जो राइटो अस्तर पर काड़ी करता है तेखेंगे दोस्तों इस कोशन नमर 6 चिपको आंदुलन किसके बचाव के लिए चलाया गया था दलदरी भूमी घास परदेश वन या फिर पशुषमूदाए तो चिपको आदूरन है, वो किसके बचाओं में चलाया गया था, बहुत ही important question है, बिल्कुल 6 का right answer आपका हो जाएगा, वो है दोस्तो 1, या जी हा, forest, तो चिपको आदूरन है दोस्तो, किसके बचाओं के बचाओं के लिए, 1 के बचाओं के लिए जो है, चलाया गया था, दे सप्रेशर जीन का निश्कीरी है, यह कि activation of oncogen and inactivation of tumor suppressor gene, इसको पढ़ते है, suppressor gene, तो इसका right answer है, वो आपका हो जाएगा, option D, काओ ख़व दोनो, यह कि cancer का कारण होता है, वो oncogen का सक्रिया भी होता है, और tumor suppressor gene का निश्कीरीन भी होता है, right answer आपका हो जाएगा, option D, काओ औ या फिर आपका back cross है, बहुत ही important question है, और eight का right answer होगा बिल्कुल आपका हो जाएगा, वो है test cross, यानिकि option C, जो भी बच्चे वीडियो को share नहीं किये, फटाफट अपने दोस्तों को share करके सभी बच्चे को जोड़ेंगे, सब कोई साथ में पढ़ेंगे, तो मजा भी बहु अब देखते हैं, बहुत की परजाती में, फूल किलते हैं, पूरे जीव अवधी में एक बार, 12 वर्स में एक बार, या फिर आपका है, बहुत रही बास है, बास जो हम लोग फड़ते हैं, बास की परजाती है, ये question में आपको पहले भी करा चुका हूँ, बास की परजाती है, वो एक वधी में एक बार फ़लते हैं, फिर 12 वर्स में एक बार, फिर परफ़ती हैं, फिर 50 से 100 वर्स में दो बार, ठीक है, आपर दो बार option में दिया हुआ, नाइन का जो राइट न सुनोगा, वो हो जागा, दोस्तों, पूरे जीव अवधी में एक बार, तो बास की ज से संबधित है तीन परकार का चार परकार Ilka परकार का इसकी राइट by विल्कुल हो जाएगा दोस्तों है वह संबधित है चलेंगे दोस्तों कोशिकाका से संबधित चलेंगे शिर्ड बर स्वासथ firm सवार्थान सफारी 5000 सफारी पार कंजर स सबी ठीक है यह जन्तु उद्धान वानस्पतिक उद्धान वी और जीब सभारी पार्क भी यह किसका उधारन है सुष्थाने समेक्षन का उधारन है देखेंगे दोस्तों नेस कोशन कोशन में आपका 12 बहुत ही इंपोर्टन कोशन है एक पार्ट से तंत्र में उड़जा पर उड़जा वालें यह उड़जा शन्त मार्ट में उड़जा का समझने है ओग इंगले बच्चे अचित से समय लेंगे पाथ ओव एक वे इनरजी फोलो इनको सिस्टम इठाटी इंबेसे कौशन भाग दुवी गुनमीत है यह चुवजमास अंड प्राग एंफिन 13 का जो राइटन सरो का बिल्कुल आपका हो जाएगा दोस्तों वह है यूगमनस ठीक है तो इनमसे जो यूगमनस है वह भाक्या है दिविगनुत है यानिकि डिप्लॉइड है राइटन सर आपका हो जाएगा आपसर है को सरमा 13 का चलिए देखते हैं नेस को समर 14 मर्गन ने मर्गन ने ड्रासो फिला का परियोग में लाया क्योंकि मर्गन ने ड्रासो फिला को परियोग में लाया क्योंकि यह परियोग सला में आसाने से विक्सित नहीं किया जा सकता है या फिर एक बार जनन से बहुत कम संक्या में संतती मक्या पैदा करती है या फिर जीवन चक्र बहुत छोटा होता है इसका या फिर इसमें आनुवशिक विवदता नहीं पाया जाता है 14 का जो राइटन सो रोगा है पर बिल्कुल आपका हो जाएगा वह जीवन चक्र बहुत छोटा होता है क्या होता है जीवन चक्र बहुत छोटा होता है चलिए रेखते हैं नेस कोशन कोशन में 15 किसी आबादी का स्वरूप निर्भर करता है वित्रन पर घनत्व पर जाती है रचना पर एफ रिमने से सभी तो किसी आबादी का जो स्वरूप है यानि कि पैटर अफ एणी पोपुलेशन डिपेंड्स और तो किस चीज़ पर डिपेंड करता है किस चीज़ पर निर्भर करता है 15 का जो राइट अंसर है वह है इन वे से सभी यानि कि वित्रन पर भी घनत्व पर भी डेंसिटी पर भी और जाती है रचना पर ठीक है घनत्व का एंग किसके पूरे परभाव को नियंद्रित करने से सम्मध्य था है अमलवार्शा गलोबल वार्विंग ओजोन ओप्चा या फिर निर्वनी करन तो सिच्टेन का जो राइट अंसर हो गया पर बिल्कुल आपका हो जागा दूस्तो वह है ओजोन ओप्चा यानि कि ओप्चन सी त तो मानब में जो है यानि कि in human does fertilization occurred 17 का जो राइटन से लोगा बिल्कुल आपका हो जाएगा दोस्तो बिल्कुल इसका राइटन से आपका हो जाएगा गलोबल वार्मिंग यानि कि ओप्चन भी क्या हो जाएगा सोरी आंतरिक सोरी मानब में जो निसेचन होता है वो आंतरि ठीक होता है ठीक है चलिए अब देख देने इस question question 18 एक परिपाव को पूटक से अंडानू यानि कि ओवम अवेरी के मोचित होने की परेक्रिया को क्या कहते हैं अंडोस्तों अंडजनन दुख दस्रवन या फिर निसेचन ठीक है बहुत इसका राइटन सुरोगा विल्कुल आफका हो जाएगा वो है अंडोस्तों तेक परिपाव को पूटक से अंडानू के मोचित होने की परेक्रिया को कहते है अंडोस्तों आपका हो जाएगा को सर्वर 18 का चलिए दिखते हैं इस question को सर्वर 19 भुरून और गर्वाशे के वी सनवहनी संपर्क बनाने वाली सनचना को डैस कहते हैं डिम वाहिनी नलिका गिरिवा नाल अपरा एफिर निमसे को एणी तो 19 का जो राइटन सो रोगा विल्गुल आपका हो जाएगा दोस्तों वो है अपरा तो भुरून और गरवाशे की भी संवहानी संपर्क बनाने वाली रचना को कहते हैं अपरा क्या कहते हैं वो है ऊपेन कि समाल तो युजब इवे रीज ने किस पउदा पर काड़े किया घुलाव मतर धान और फिर फिर इवनिंग प्राइम रोज को už का बिल्कुल आपका हो जाएगा वो है एवनिंग प्राइम रोज आनिके ऑप्सन डी ठीक है तो हुगो डेवी रोज ने किस पोधा पर काड़ी किया था एवनिंग प्राइम रोज पर राइट असर आपका ऑप्सन डी हो जाएगा कोसर नमर ट्वेंटी वन का चली देखतें कुशन कोसर में 22 हारडी वेंवर्ग सिधान्त है कौन से सिधान्त क्या है एक जीप संख्या में अलिल जिसको बते यूग में विक रूपी आविर्थियां सुस्तिर नहीं होते हैं तो 22 का जो अंसर होगा दूसर राइट असर बिल्कुल 22 का राइट असर आपका हो जाएगा वो है option B यानि कि एक जीप संख्या में अलिल यूग में विक रूपी आविर्थियां और उनके लोकस सुस्तिर होते हैं जो एक पिरी से दूसरे पिरी तेक निरंदर चलते रहते हैं देखें कभी भी अगर आपको question का question में doubt लएक है वैसे आपके पास option दूगणा है 70 में से मातर आपको 35 क्या जवाब देना ठीक है यहापको लगे कि question अगर लग रहा है कि इसका answer थोड़ा सा doubt है तो जो option ज्यादा बरा होता है वो अकसर सही answer होता है जो बरा देखें यह पर option भी बरा है इसलिए तब भी आपको फरके देना है यहापर 22 का right answer option B हो जाएगा वैसे आ समझाती है अनुरूपीय होते है जिसको वह जाती है तो 23 का right answer हो बिल्कुल आपका हो जाएगा वह समझाती है तो अगर अपाद की जो अस्थिया होती है चमगारण, चीता और मानब के वह क्या होते है समझाती होते है यानि कि homologous होते है राइट आपको option A हो जाएगा चलि सीला से अफिर सालमोनेला टाइफी से तो 24 का right answer हो जाएगा फर बिल्कुल आपका हो जाएगा वह option भी स्ट्रेप्टो कोकस ठीक है नियूमेनिया राइट अंसर आपका option B हो जाएगा तो नियूमेनिया जो है वह किसे होता है आप अंसर ऑप्सर भी देख लेजिए अगर देखते है जल जात रोग है मैली वाटर बोर्न डिसेज़ तो जल जात रोग जो है वह कौन सा है पीडिय मलेरी यहांFOLA cancer है टो 25 है जल जात रोग है मैली वाटर बोर्न डिसेज़ जो है वह कौन सा है पीडिया है पी लिया की याग जल के कारण है पिलिया रोग होती है। देखिए नेस को सब्सक्राइब एड्स की पहचान सरवा पर्थम हुई। पोलियों से टाइफाइट से। तो सालमुनिला जो है यह विमारी किस चीज से संब्सक्राइब है। लिपो प्रोटीन या फिर नुकली प्रोटीन। ट्वेटिएट का राइटन चुरोगा बिलकुल आपका रहे गाएगा ओप्सन है प्रोटीन। फटाफट आप लोग कमेंड करेगे कि आप लोगों का टोटल कितना सही हुआ। चाहिए बहुत जरूरी है और जो भी क्षेन आपसे नहीं बना प्लीज इसको नोट कर लीजिए यह बार-बार मैं बोलता हूँ मैं बार-बार बोलूंगा वह नहीं अब ठीक है क्योंकि दोस्तों टाइम बहुत कम है और बार-बार रिविजन आपको नहीं करवाएंगे और बार-बार आपको यह कोशन देखने को नहीं लेगा, चलिए रिविजन कर लिए जो भी नहीं बने ठीक है, अब दोस्तों करने वाले लगूतर यह प्रेश्ट बहुत ही ज़्यादा है, आप लोग को ध्यान से देखना है, फिर से जो कोशन नहीं बने प्लिश को नोट कर ले सबी कोशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा है, जैसे कि पहला कोशन आपका कि आओ से अंक क्या है, यह पूरवजी अंगों से किस परकार विन है, यह भी कोशन इंपोर्टन है, फिर नेश कोशन देखे, आनुवासी कोट की विज़ेस्ताओं को लिखे, यह भी आई कोश है, ये भी इंपोड ₹ moż ऋष्ट सी में आपको अब आपको करने कोशन आपको नेगा है, आपको बता हो तो यह पाहिक को यह एक कोर्ण को कुसर आपके है अंडर तक वीडियो को देखे तभी आपको मजाएगा तभी आपको समझ माएगा और जो कोसन आप से रिवने प्रेज उसको नोट कर लेजगा तभी आपको इस चीज का benefit मिलेगा और अन्य था यह वीडियो देखने का आपको कोई भी फायदा नहीं होगा एक दो दिन यह ची अतुम आपको वो नश्य होते हैं किद्टू उनके पूर्वजों में क्रियाशिल थे गैलनिगदारीं के शरिकher से अक्रिय यहारे किन्तू उनके पूर्वस कंते वह क्रियाशिल थे इसको क्या बलते है ऑक포शील पहले जैसे आप लेगना और पिता जी पित जो है वह अक्र देना बहुत जरूरी है निक्टेटिंग मेंब्रेन क्या है निक्टेटिंग मेंब्रेन एवंग करमी रूप पड़ी शोशी का तो राइट अंसर यहाँ पर ओप्सन नहीं है लेकिन यहाँ पर कोई नगर आप्सन पूस दे कभी कि इसका एक्जाम्पल दें आउसे सी अंग का ठीसु में कभी चोटी पोच का पाया जाना थिक है याणिकि जब मानब थे सीसु में कभी कोड की विशेस्ताओं को लिखे आनुवनसी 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 क नहीं लिखना ठीक है चले इंग्लिस वाले बच्ची आप अच्छे से समझ लेंगे अब देखते हैं पहले वाला कोशन को भी मैं आपको दिखाया दना देख लिजे आप लोग ठीक है चलिए देखिए आपर तीसरा वाला कोशन इंपोर्ट है थोड़ा समझे चरन बादी सु चरन खाते सुरंखला पादपों से पराणब होकर छोटे जन्तों से बरे जन्तों के ओर चलती है कहांसे पादपों से शुरुवात होकर छोटे जन्तों से लेकर के बरे जन्तों के ओर चलती है जैसे जैसे पादप पहले पादप फिर शाकारी जन्तु फिर मासारी जन्तु यानि कि बागा, एक जंपल पर आपको दे दिया है, पहले पादप यानि कि गास, फिर शाकारी 연तु जिसमें खरगोष्कों दे धिया, फिर मलसारी जंतु जिसमें बागों को दे दिया, थीक है, यह हो गया आपका, चारंग खादिये सुरंकला, यानि कि पादप से शुरुओ एक चोटे जन्तू, फिर बड़े जन्तू, अब अपरत खादी सुरंकला क्या है, अपरत खादी सुरंकला मिर्द जानवरों के प्रारंब से होकर सुक्षम जीववां की ओर चलती है, पहले मिर्द कारवनी पदार, फिर अपगड़क, यानि कि यह क्या हो गया जैसे कि मालते भाग हो गया भाग खानी का भाग मढ गया तो मरने के बाद यानि मिर्थ होने के बाद शुरुवात होती उस सीज की कहा पर अपरत खादी सुरंखला में उसकी बाद फिर अब घटक बन जाता फिर वह शार बन जाता है जिसको अनुप खेत वैगर आप पढयोग करते हैं ठीक और अपरद खादी शुरंखला के ऊपर अब देखें इस question question क्वेशन में कितना हो जाएगा question 4 खादी शुरंखला ताथा खादी जाल को परिभाशित करें फिर से आपको पूछरा कि खादी शुरंखला और एक खादी जाल इन दोनों के विच का डिफरेंट इन दोनों को डिफाइन कीजिए परिभाशा को लेके देखें खादी शुरंखला उत्पादों की भोजन उड़्या का अनेक शरणियों के जीवों जैसे कि शाकाहरी, मासाहरी उसके बाद आपका एक option अबगटन करता हो अस्थानांतर होना खादी शुरंखला कहलाता है उत्पादों की भोजन उड़्या का अनेक सरेणियों के जीवों जैसे कि साकाहरी हो गया, मासाहरी हो गया ताथा अबगटन करता दोवारा निरंतर उपयोग यानि कि लगातार उपयोग करते रहने के कारण जो अस्थानांतर होता है, एक जगह से दूसरे जगह जाता है इसी को खादी सुरंखला कहते है या फिर आप अगर उखो सके हैं, तो इस डिफिनेशन को भी लिख देजेगा यह पहला होला डिफिनेशन में बताया यह भी इंपर्टता है, एक जांपल आपको बिल्कुल ऐसे ही देना है चरण खादी सुरंखला के बारे में ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आपको, उसके बाद आपको कोशन क्या पूछ रहा है कि भाई, इसका उधारन सबसे पहले तो देना ही है फोफित संहिक है आपको का कि खाधिय स्रंखला का एक नेटवर्यक क्या होता है तो खाधिय जाल, जाल, इसको फुट विब्स समस्कते है कादिय जाल, का एक ke रिष जाली जाल बनाती है तिप्ट यहां पर एक क्जोंपर आप देख आप देख सकते आराम से किस तरीफ से जाल बनाती है सबसे पर देखें हरी खास लोगनी भीगाता है फिर गफ्ट थे नत्रय पये तक यह थिसफित अज से muchís फिर ये शेर जब मर जाता तो फिर जो है वापस किसी तरीके से पिलू वगरा होता है जो कीट वगरा होता है उसको खाता है फिर उसको खाने से फिर आप गटन होयाती है फिर वहां उर्वड़क होयाती है फिर जंगल होयाती है फिर जंगल पैदा फिर हरी कास होयाता है तो य चैन है एक परगार का यानि कि घुमा फिरागड़ें फिर वहीं सबको आना है ठीक है अब देखेंगे नेस कोशन कोशन नमर आपका फाइब जीन चीकितसा क्या है इस चीच को सबाजे बहुत इंप्पोरेंट कोशन है देखें जीन चीकितसा किसी जीब के आनुवनशिक दोस के उपचार हे तू एक या अधिक समाने जीन को काईक कोशिका में परवेश कराना किसमें काईक कोशिका में परवेश कराना जीन चीकितसा कहलाता है ठीक है किसी जीब के आनुवनशिक दोस जो होता है उसके उपचार के लिए उसके इलाज के लिए एक या एक से अधिक समा समान ने जीन को काई कोशिका में परवेश कराना यानि कि एंटरी कराना क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं जीन टिकित सा और इस वीडी दुवारा जीन दोसों का सुधार किया जाता है किस चीज का जीन के साथ जो दोस होता है जीन के साथ जो दोस होता है यानि कि जो बिमारी काड़ी के वैगरह होती है उसी चीज़ को सुधार किया जाता है इसमें रोग के उपचार हे तो जीनों को वैकती की कोशिकाउं और उत्तकों परवेश करया जाता है जीन चिकित्सा में आनुमनसीक दोशावली कोशिकाओं के उपचाड है तो समार ने जीन को वैक्ति या भुरून में अस्थांतरित किया जाता है यह अस्थांतरित जीन निश्क्रिये जीन की छति पूर्ति पर उनके काडियों को संपन करती है तो जीव हो अगर इन दोनों के वज़े से एक सामान अगर देखे तो इस सब्द कपड़यों के प्रिनाम सोरूप जो संतती यानि कि जब अलेंगे जनन होता है उसके बाद जो संतती उत्पन होती है जो ओफ इस्परिंग उत्पन होती है वह केवल एक दूसरी के समरूप ही नह जाता है क्योंकि यह केवल एक दूसरे के समरूप भी नहीं बलकि अपने जनक के आनुचिक रूप से भी समान होते हैं चीज़े आपको समझना रही है अगर देकिन इसको सन कोसे नमर सेवन परखनली सीसु जिसको अम लोग बतने टेस्ट यूब बैबी इसकी वारे में बत योग साला में पत्नी का या दाता इस्तिरी के अंडे से पती अत्वा दाता पुरूस से प्राप्त सुक्रानों को एक्तरित करके अनुरुक प्रस्तितिया में युगमनत बनाया जाते हैं इस युगमनत या प्रानविक भुरुन जो के आर्ट ब्लास्टियर के फेलोपीन अ कहते हैं ठीक है चीज़ आपको समझा रही है किस तरीक से लाइब वेगर में बच्चों को बनाया जाते हैं क्या नहीं बोला है अब पत्नी का फिर अंडे से और पती पुरुष का प्रास्टी सुक्रानों को एक्तिरित करके अनुरुप पस्यूतियों में युगमनेश बनाया जगत निमने अंग आते हैं सबसे पहला एक जोरा अंडवाईनी तिसरा एक गरभाश है एक योनी बहाईये जनेंद्री और एक जोरा अस्तन गरंतियां होती है चीज़ा आपको समझ मारी है इन्हें इस्तरी जनेंद्री के परमुक अंगों का बोर बर परमुक यानि कि जो जोरा अंडवाईनी एक गरभाश है एक योनी बहाईये जनेंद्री और एक जोरा अस्तन गरंतियां होती है चलिए चलिए इसको नहीं देखे अच्छे से देख लेंगे ठीक है आप लोगो टाइम नहीं देता हूँ बिल्कुल भी देख लेंगे इसको भी इसको भी देख खुण है देख लिए जाब लोग ठीक है वसे तो आप लोग इसको छोटा कर देता हूँ ठीक है चलिए अब देखते जरुक्त अब क्क्रेंड क्या है अमेवी अतिसार के लक्षिन क्या है अब लोग ने निम लक्षिन है आपको कोष्ट वद्धता कब्ज ये उद्रिये प लेकर निस्क्रिय इन दोनों के बिच क्या अंतरह डिफ्रेंस है उसको समझते हैं देखे शक्रिय पर्तिरक्षा एक धीमी क्रिया है और समय लेती है इसमें शरीर को एंटिजेंस का सामना करना पड़ता है जबकि सरीर के रक्षा के लिए बने बनाएं पर्तिरक्षी सीधे ही स सरीर को दिया जाता है तो उसे निस्क के लिए पर्तिरक्षा कहते हैं ठीक है चली एक और कोश्चन आपका बहुत इंपोर्टन कोश्चन को देख लेए इंपोर्टन कोश्चन है एंटिबाटिक्स क्या है इसके दो उजाहर रहासानिक उत्पाद है जो सुक्ष में जीवों से परापत होते हैं सिक्ष निवों के खिलाफ इपरीक्त होते हैं जैसे एगजंपल ओर इसका च्छांपल दे दिया एक्जांपल बहुत जरूरी है क्या क्या एक्छांपल है यहाँ पर हो गया तो दोस्तों हम ने में 11 कोशन किया है आपका लिखा हुआ है यहां पर आपको पूर्ण तरीके से साइंस की त्यारा ही करें जाती है खासकर बाइलोजिक केमिस्ट्री और इसके बाद आपका फिजिक्स तो इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब आउए से कीजिए वीडियो को शेर किजिए अपने दोस्तों को यहां प्राइब करते है यह वल्दम